तो ये इस तरह के ग्लासेस कैसे बनते हैं? इस तरह के ग्लासेस के लिए पहले आपके पास इस तरह का पैटर्न अगर आपके पास है तो इजी होगा कर पाना। सेम टू सेम अगर आपको आपको काम करना है तो इस तरह का सेम टू सेम पैटर्न आपके पास होना चाहिए। और पैटर्न नहीं है तो फिर थोड़ा दिक्कत हो सकती है इसके ऊपर काम करने में। फिर भी हम लोग ट्राई करते हैं। तो कुछ हद तक एक पैटर्न तो मिला हम लोग को, जो कुछ कुछ इससे मिलता जुलता है यहाँ पर, ठीक है। इसमें कुछ तो वाटर मार्क आ रहा है, चलो उसको भी हम लोग देखेंगे। तो इसको download तो कर लें, सेव कर लिया एंड download कहाँ पर हो रहा है ये भी, गलत जगह, download पे करना, download एंड सेव। अब इसमें क्या हो रहा है कि थोड़ा वाटर मार्क आ रहा है, ठीक है, इसमें वाटर मार्क है, इसको वाटर मार्क को भी निकालना है तो मैं क्या करूँगा, एक वेबसाइट होती है वाटर मार्क रिमूवर आई ओ करके एक वेबसाइट है, उसको मैं ओपन करूँगा। ये वेबसाइट है, इधर पे वो इमेज को अपलोड कर सकते हो, तो वाटर मार्क वाली इमेज है उसको वो क्लीन कर देगा, उसके वाटर मार्क को निकाल देगा। ये हम लोग के पास आ जाएगा बिना वाटर मार्क वाला इमेज। ये देखिए इधर वाटर मार्क था इसके अंदर, उसको इसने क्लीन कर दिया, पूरा क्लीन हो गया, यहाँ पर पूरा वाटर मार्क निकल गया सब जगह से। इसको download कर लेता हूँ। तो ये विद वाटर मार्क था, ये विदाउट वाटर मार्क है। बस एक छोटा सा एक ज़्यादा जहाँ पर ज़्यादा वाटर मार्क था उसको उसको अच्छे से रिमूव नहीं कर पाया, तो पतले पतले वाटर मार्क्स है उसको निकाल दिया उसने, उतना हमारे लिए काफ़ी है। देखो पूरा वाटर मार्क निकल गया, कोई वाटर मार्क नहीं है, राइट। अब इसको भी मैं चाहूँ तो और भी हाई रेज कर सकता हूँ, बहुत ही लो रेज वाला इमेज है, तो मैं अपने जो हाई रेज करने वाले इमेज को वीडियो से इस सॉफ्टवेयर के ज़रिए मैं इसको इमेज को मैं हाई रेज कर सकता हूँ, ठीक है। अभी तो काफ़ी ब्लर आ रहा था, ये काफ़ी हाई रेज हो गया अभी लाइन से हमारी, ओके ठीक है। इसको सेव कर लेता हूँ एंड सेव, और ओके फिर मैं इधर पे उसको यूज़ करूँगा जो अभी हम लोगों ने किया है, जिस इमेज को हम लोगों ने कन्वर्ट करके काफ़ी हाई रेज वाली इमेज निकाल ली है। ये देखिए बहुत ही हाई रेज वाली इमेज हमने बना के ले ली है। बट लो रेज वाला मैं download किया था उसको हाई रेज में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। तो अभी मैं इधर पे उसको यूज़ करूँगा यहाँ पर। अगर मेरे को यहाँ पर ग्लास बनाना है, ग्लास भी ऐसा कुछ होना चाहिए, ग्लास भी आना चाहिए, उसके थ्रू वो भी दिखना चाहिए खाली जगह पे। तो मैं सबसे पहले क्या करूँगा, एक इमेज इसको मैं एक कलर दे देता है, वन कलर, ग्रे वाला कलर दे दिए, ओके।
तो एक चीज़ होती है, एक आइडिया है क्या है कि देखो ये क्या है कि रियल लाइफ में कैसा होता है, फिल्म बना होता है। रियल लाइफ में भी कैसा होता है, ये पूरी पूरी फिल्म होती है, ग्लास तो होता ही है, ये रियल ग्लास होता है, जिधर पे एक गैप है ये रियल ग्लास रहता है, और ये ऊपर से ये स्टिकर लगा रहता है, फिल्म का स्टिकर लगाते हैं रियल लाइफ में भी। हम लोग भी वैसे ही कुछ कर सकते हैं कि जो ये ऑब्जेक्ट है इसको हम लोग फिल्म बना लेंगे, तो इसका एक कॉपी रहेगा, वो पूरा एक ग्लास रहेगा कंप्लीट, ठीक है। तो समझ लो इसको मैंने पूरा एक ग्लास का थिक दे दिया, सेल कर लेते हैं। इसको हम लोग कंप्लीट ग्लास बनाएंगे और इसको फिल्म बना देंगे डिज़ाइन वाला, तो उससे क्या है कि अच्छे समझेगा आपको। जैसे कि मैं इसको ग्लास दे देता हूँ, ग्लास का लुक कंप्लीट ग्लास क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है। ये ग्लास बन गया है पूरा ट्रांसपेरेंट, और जो ये है दूसरा वाला उसको हम लोग बनाएंगे ग्लास फ्रेम, ठीक है। यानी इसके अंदर अभी क्या होगा कि इसके अंदर वो जो टेक्सचर्स है उसको अप्लाई करेंगे पहले, तो ये रहा, ठीक है। अभी क्या चाहिए मुझे, जो ब्लैक वाला पार्ट है उधर पे मेरा जो है ये ट्रांसफ़र हो जाना चाहिए ब्लैक वाले पार्ट में, ठीक है। तो ट्रांसफ़र करने के लिए हमारे पास ऑप्शन क्या है कि मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, मैप में जाता हूँ, इसी मैप को कॉपी करके ऑपेसिटी में डाल देता हूँ, कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। फिर आप देखो, देखो बीच में का ये ट्रांसपेरेंट होने लग गया, सीधा ऑपेसिटी में डाला और बीच में का जो ब्लैक वाला पार्ट है वो ट्रांसपेरेंट होने लग गया, ओके। अभी मेरे को ये जो मेन वाला जो, टेक्सचर्स है उसको रिमूव कर देता हूँ, क्योंकि उधर से मैंने उसमें डाल दिया हूँ तो टेक्सचर रिमूव कर दिया। अभी देखो इधर ग्रे वाला पार्ट आ गया, ओके। अभी मैं इसको चाहूँ तो मैं इसको ग्लास या रिफ्लेक्टिव थोड़ा सा दे सकता हूँ, थोड़ा सा ग्लॉसी इफेक्ट। फिर फिल्म भी क्या थोड़ी ग्लॉसी होती है हल्की फुल्की, तो ग्लॉसीनेस दे देता हूँ फिल्म के ऊपर, जैसे यहाँ पर दे सकते हो। ये कैसा बन रहा है हमारा फिल्म को ग्लॉसीनेस करने के लिए। इसको थोड़ा सा मैंने आ, ओके, ओके ऐसा कर लिया तो चमक हो गई, ठीक है। हल्की सी ग्लॉसी कर सकते हैं लाइक this, fine. बस अब इस फिल्म को अपने ग्लास के ऊपर रख दो, बस बन गया हमारा ग्लास विथ फिल्म के साथ में। ये हमारा ग्लास हो गया, उसके ऊपर फिल्म बन गई सेम टू सेम, ठीक है। ऐसे कर सकते हो।
ठीक है, तो ऐसे बनाओगे तो ऐसा आपका ये इस तरह का डिज़ाइन आप ऐसे क्रिएट कर सकते हो। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।